पूरा वेश्व साल का पहला दिन 1st January को मनाता है पर आखिर 1st January साल का पहला दिन बना कैसे आईए जानते हैं इस चीज़ को समझने के लिए हमें Roman Empire के स्थापना काल 753 BC में जाना होगा जब Romulus ने Roman Empire की स्थापना की थी Romulus ने Roman Empire के स्थापना के साथ एक कैलेंडर भी Roman Empire को दिया था इस कैलेंडर में एक साल में 10 मंथ हुआ करते थे जिसमें साल का प्रानब मैंसिस मार्शे से होता था जो कि English का मार्श मंथ है और साल का अंथ मैंसिस डिसेंबर से होता था जो कि English का December मंथ है December और मार्श के बीच में कोई मंथ नहीं अलोट किया गया था इसे सिंपली Winter के नाम से जाना जाता था मैंसिस मार्शे से ले करके मैंसिस यूनिस तक के जो मंथ हैं वो Roman Gods या Goddess के उपर रखे गये थे मैंसिस मार्शे से नाम पढ़ा है Roman God of War मार्श के उपर उसी प्रकार मैंसिस अप्रिलिस नाम पढ़ा है Goddess of Love वीनस के उपर जिसे ग्रीक भाषा में Aphrodite कहा जाता है इसी से अप्रिलिस नाम अस्तित्तु में आया इसी प्रकार मैंसिस मायस जिसे हम इंगलिश में मे कहते हैं ये नाम आया है Goddess of Spring और Warmth माया के उपर और मैंसिस यूनिस गौद्डिस जूनो के उपर आया है जो की Marriage और Fertility की देवी है Romulus के कैलेंडर में मैंसिस मारिशेस से लेकर मैंसिस यूनिस तके मंद का नाम देवी देवताओं पर रखा गया है वही मैंसिस कुंटिलिस से लेकर मैंसिस देसंबर तके मंद का नाम उनके आने वाले करम के अनुसा रखा गया है विद रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मंद एक्जाम्पल के गरूप में मैंसिस कुंटिलिस मैंसिस मारिशेस से फिफ्फ पोजीशन पे आता है इसलिए इस मन्द को लैटिन में कुंटिलिस अर्थाथ इंग्लिश में फिफ्फ मन्द का गया है इसी प्रकार मैंसिस सिस्टिलिस मैंसिस मारिशेस से 6 पोजीशन पे आता है इसलिए इस मन्द को लैटिन में सिस्टिलिस अर्थात English में 6 मन्त कहा गया है यही प्रॉस्टर फॉलो हुआ है September, October, November और December के नाम करण में साल 750 बीसी में Roman Empire के समराड बने Numa Pompilius Numa Pompilius ने Romulus के 10 मन्त के कैलेंडर को 12 मन्त का कैलेंडर बना दिया Numa Pompilius ने December से Marcius के बीच में जो gap था जिसे हम Simply Winter बुलाते थे उसमें दो नई मन्त कर दिये Mensis Januaries और Mensis Februm Mensis Januaries related है God Janus से और Mensis Februm related है God Phebrus से जो की Purification के देवता है साल 509 बीसी से Roman Empire में Emperorship खतम हो गई और Roman Republic की शुरुवात होई Roman Republic 509 बीसी से 27 बीसी तक अस्तित्तों में रहा Roman Republic के समय Roman सामराजी का नक्षा कुछ ऐसा दिखता था Roman Republic में Emperor के स्थान पर Consuls न्यूट किया जाते थे जो की Elected Officials हुआ करते थे और ये एक नहीं बलकि एक बार में दो हुआ करते थे इन Consuls का चैन election के द्वारा किया जाता था Initially इनके election का date fix नहीं था परन्तु 153 BC से 1st January को इन Consuls के election का date fix कर दिया गया जब Rome के दो Consuls ऑफिस में Elect होकर के Nuked होते थे तो उस समय से Rome के Administrative Year की शुरुवात होती थी और ये Administrative Year उनहीं दो Elected Consuls के नाम से जाना जाता था अब चुकि 153 BC से Administrative Year की शुरुवात 1st January सोहने लगी इसलिए इसे Administrative Year का प्रतम दिन भी माना जाने लगा 49 BC से 44 BC के बीच में Rome में एक तानाशा अर्थात dictator अस्तित्तु में आया जिसे हम Julius Caesar कहते हैं Julius Caesar ने Julian calendar की स्थापना की थी Julian calendar 753 BC से साल की गढ़ना का प्रारण मानता था जो कि Roman Empire का foundation काल था इस calendar में 12 months हुआ करते थे और ये साल की शुरुवात 1st January को मानता था Julian calendar को Julius Caesar ने 1st January 45 BC को पूरे Roman समराज में एक घोशना पत्र के द्वारा लागू किया था बाद में Julius Caesar के उत्तरादिकारी Octavian Augustus जो की Roman Republic के बाद Rome समराज के पहले समराड भी थे उन्होंने Quintilius मंत का नाम Julius Caesar के उपर Julius कर दिया और Sixtilius मंत का नाम अपने उपर Augustus कर दिया यही से जुलाई और August मंत की शुरुवात होती है 379 AD से 395 AD तक Theodosius 1 Roman समराज के समराटर है इन्होंने Christianity को Roman समराज का स्टेट रिलिजिन मना दिया और इसके बाद Christianity के स्प्रेडिंग को फूस्ट मिला Christians भी अपने festivals जैसे की Christmas और Easter आधी के date को decide करने के लिए Julian calendar का यूज करते थे फर कितना था कि Julius Caesar ने जो Julian calendar दिया था उसमें साल की गड़ना रोम के स्थापना काल से होती थी बट Christians साल की गड़ना Jesus Christ के बर्थ यर से करते थे दूसरा एक बहुत बढ़ा डिफरेंस है कि Julian calendar Julius Caesar का स्टार्ट होता था 1st January से मगर Christians में साल की शुरुवात 1st January से नहीं बलकि Jesus Christ से रिलेटेड़ देट से होती थी जैसे कि 25th March या 25th December 25th March को लेकर Christians में धारणा है कि इसे दिन Mother Mary ने Jesus Christ को गर्व में धारण किया था और 25th December को लेकर Christians के अंदर धारणा है कि इसे दिन Jesus Christ का जनम हुआ था Christians 1st January को भी celebrate करते थे प्रण्दु साल के प्रथम दिवस के रूप में नहीं बलकि Jesus Christ के circumcision और उनके नामकरण के दिवस के रूप में October 1582 में ओप Gregory 13th ने Julian calendar के स्थान पर एक नया calendar लागू किया जिसे हम उनके नाम से Gregorian calendar कहते हैं Gregorian calendar Julian calendar का reformed version था इसलिए चूंकि Julian calendar 1st January को प्रारम होता था इसलिए Gregorian calendar भी 1st January को ही प्रारम होता है ये calendar October 1582 में Pope Gregory 13th के द्वारा एक पैपल बूलके थूँ लागू किया गया था इस नए calendar को लागू करने का कारण था कि Christian का Easter festival जो कि Jesus Christ के crucifixion के बाद उनके तीन दिन बाद जी उठने से रिलेटेड है उसके डेट को Julian calendar के हिसाब से fix करने में काफी समस्या हो रही थी धीरे धीरे ये उरोप ने Gregorian calendar को Julian calendar के स्थान पर accept कर लिया बाद में European देशों ने colonization के द्वारा Pope Gregory 13th के Gregorian calendar को विश्व के आदे भुभाग पर थोब दिया जिससे इस calendar ने international status प्राप्त किया 20th century के मद्ध में कई international institutions जैसे की United Nations, International Monetary Fund और World Bank अस्तित्व में आए ये institutions western values पर आधारित हैं और Gregorian calendar को यूज करते हैं इन institutions का विश्व के geopolitics और economic issues पर बड़ा पकड़ हैं यही कारण है कि विश्व के लगभग सभी देश इन institutions के members हैं और इन institution के Gregorian calendar को यूज करने के लिए बात दे हैं इस प्रकार Gregorian calendar Europe से निकल कर पुरे विश्व में फैल गया और इस calendar का नव वर्ष का दिन पूरे विश्व के लिए नव वर्ष का दिन बन गया झाल